नमस्कार दोस्तों कैसे हैं आप सब मैं उम्मीद करती हूं कि आप सब बहुत अच्छे होंगे आज मैं फिर से आप लोगों के सामने एक वीडियो लेके आ गई हूं आज का अमारा टॉपिक है वीडियो को शुरू करते हैं वीडियो शुरू करने से पहले मैं शिवाएंगी पांडे आप सबी का मेरे चैनल राच्यों मिस्टरी पॉइंट पे स्वागत करती हूं उमीद है आप लोगों मेरी आज की वीडियो पसंद आएगी अध्याय एक प्रबंध चप्टर फर्स्ट प्रबंध अवधारड़ा प्रक्रिया प्रकृति एवं महत्व मैनेजमेंट, कॉंसेट, नेचर, प्रोसेज, एंड सिग्निफिकेंस अति लगू, उत्रिय, प्रश्न, वैरी, शॉर्ट टाइप, क्वेस्ट्ट्र प्रश्न एक प्रबंध से आप क्या समझते हैं उत्तर, दूसरे व्यक्तियों से कारे कराने की क्रिया को ही प्रबंध कहते हैं अर्थात, प्रबंध के अंत्रगत, दूसरे व्यक्तियों से इस प्रकार कारे कराया जाता है कि उपलब्ध साधनों का अधिक से अधिक एवं मिध्य व्याई उप्योग हो सके और संस्था के उद्देश्यों को प्राप्त कराने के लिए हर संभव प्रयत्न किया जा सके Question 1. What do you mean by management? Answer. Management is concerned with accuring maximum profit with a minimum effort. Management is initial where our group efforts are required to be direct toward achievement of common goals. In this management, consensus is the importance of management can hardly be of over-impleased. Impressed Question 2. Prabundh के कारे बताईए. उत्तर, प्रबंद के कारे को निम्न भागों में बाटा गया है. एक नियोजन, दूसरा संगठन, तीसरा अभी प्रेड़ा, चौथा नियंत्र, पांचवा सम्मन भागों एवं सम्मन भागों. Question 2. What are the functions of management? Management. Answer. Planning. Second. Organization. Third. Motivation. Fourth. Control. Fifth. Coordination. Question. प्रबंद प्रिथक अस्थित्व रखता है. Question. Third. Explain the characteristics of management. Answer. Management is a process. Second. Management is an endeavor to achieve the pre-determined objectives. Third. Group activity. Fourth. Management aims at reaping rich result in economic term. Fifth. Management also implies skill and experience in getting things done through peoples. Question. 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 Fourth. Question. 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 Discuss significance of management. Answer. Answer. First. First. Optimum utilization of resources. Second. Efficient and smooth running of business. Third. Development of resources. Fourth. Management directs the organization. fifth integrates virus interest. मैं उम्मीद करती हूँ कि आप लोगको मेरी वीडियो पसंद आई होगी. अगर मेरी वीडियो थोड़ी सी भी पसंद आई हो तो मेरे वीडियो को लाइक करिए चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करिए. पाल टूब के लिए कमेंट करिए. सब्सक्राइब करके बैल आइकन का प्रेश जरूर करें ताकि हमारे चैनल पर आने वाली कोई भी वीडियो के नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले थैंक्यू बाबाए मिलते हैं.